नमस्ते, Bharat Ek Nayi Soch देखना शुरू कर चुके हैं और लगातार आपको चुनावी कवरेज दिखा रहे हैं जम्मू कश्मीर से। चुनावी कवरेज तो आपको दिखा रहे थे, लेकिन इस बीच हमने सोचा कुछ अलग कहानियों से भी आपको रूबरू करवाते हैं। हमें एक शख्स मिले थे, विवेक सर जिनका नाम है, और आपने तमाम ऐसे लोगों के बारे में सुना होगा जो देश के लिए बल अपना बलिदान दिए, शहीद हो गए, देश के लिए कुछ किए और उनके बारे में कहानियाँ भी प्रसिद्ध हैं। लेकिन सर ऐसे लोगों पर काम करते हैं जिन्होंने देश के लिए बलिदान दिए, शहीद हुए, लेकिन आज उन्हें कोई नहीं जानता। तो इस तरह लगभग सर ने लगभग 620 कहानियाँ अभी तक कर चुके हैं, ऐसे लोगों के बारे में बता चुके हैं। तो सर सबसे पहले तो आपका Bharat Ek Nayi Soch में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सर पह, पहले तो मैं ये जानना चाहूँगा कि आपने जैसे कैमरा ऑफ था बता रहे थे कि आप दो तीन डिग्री कॉलेजों के आप प्रिंसिपल भी रहे, कई स्कूल का निर्माण भी किया हिमाचल प्रदेश में, अच्छी खासी लाइफ भी चल रही थी, लेकिन ये जुनून कहाँ से आ गया कि मतलब जिनको कोई नहीं जानता उनको बताने का मैं प्रयास करता हूँ देशवासियों को और संपूर्ण विश्व में।
अरे भाई, दो तीन डिग्री कॉलेज की बात नहीं है। मैं तो सत्रह साल की आयु में कॉलेज की पढ़ाई छोड़ करके देश के काम के लिए निकल गया था। बारह साल के बाद जब मैं आया वहाँ से तो शिक्षा के क्षेत्र में हिमाचल में काम करने के लिए मैंने उसको चुना, सेलेक्ट किया। बारह डिग्री कॉलेज और नौ स्कूल स्वामी विवेकानंद के नाम पर चलाए और एक डिग्री कॉलेज में उनतीस साल तक मैं प्रिंसिपल रहा हूँ। और अभी दो साल पहले तक सेंट्रल यूनिवर्सिटी जम्मू में प्रोफेसर था और स्वामी विवेकानंद चेयर का हेड था। तो मुझे लगता है कि ये सारा
संतुष्ट आप उन सब चीज़ों से संतुष्ट नहीं थे जो इस फील्ड में आ गए आप ऐसे कहानियों के बारे में कर रहे हैं?
नहीं, वो सीढ़ियाँ होती हैं भाई, कोई भी फील्ड अपने आप में कंप्लीट नहीं होता। उन्हीं सब सीढ़ियों पर चढ़ के ही मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ। वो सब करते हुए एक बात ध्यान में आ रही थी कि जिन लोगों ने देश की स्वतंत्रता के लिए सर्वस्व निछावर किया, बचपन से मेरा शौक था कि मैं उन क्रांतिकारियों का इतिहास जानना चाहता था, सुनना चाहता था। जो उपलब्ध था वो तो जल्दी से सुन लिया, देख लिया, लेकिन बहुत सारा उपलब्ध नहीं था। तो मन में आया कि खोज करनी चाहिए। आज़ादी दो चार दस बीस लोगों के कारण नहीं मिली, किसी एक संस्था के कारण नहीं मिली, किसी एक ग्रुप के कारण नहीं मिली। आज़ादी पाने के लिए बहुत लोगों ने, असंख्य, लेकिन वो अज्ञात हैं, अल्पज्ञात हैं या पूर्ण अज्ञात हैं। तो उन सबको जानने का, खोजने का जब मैंने तीन साल पहले एक संकल्प लिया, चल पड़ा, तो ईश्वर की कृपा से वो संकल्प सिद्धि की ओर बढ़ रहा है। आज 620 ऐसे अज्ञात लोगों को समाज के सामने लाने का, उनको श्रद्धांजलि देने का, स्मरण करने का दायित्व तो पूरा करके मुझे संतुष्टि मिल रही है। मैं बहुत आनंद में हूँ और ऐसा लग रहा है कि मैं पच्चीस सौ तीन हज़ार वीडियोज़, एपिसोड, हाँ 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 हाँ, और काल भी, ये तो पौने दो सौ साल का टाइम है।
टारगेट बना लिया आपने।
मैं तो सिंध के राजा दाहिर से लेकर नेताजी सुभाष चंद्र बोस तक ऐसे 190 वर्ष के कालखंड में ये तो मैं करूँगा ही, लेकिन हज़ार साल के उस इतिहास में भी ऐसे अनसंग हीरोज़ को, नायक नायिकाओं को आ, समाज के सामने लाऊंगा। तो ऐसे पच्चीस सौ तीन हज़ार एपिसोड के अंदर कम से कम पंद्रह हज़ार क्रांतिकारी मैं लोगों के सामने, और अज्ञात 98% उनमें से अज्ञात।
अब जिनके बारे में लोगों को नहीं पता। सर एक सवाल था, जैसे 620 कहानियाँ अभी तक आप कर चुके हैं, जो अज्ञात थे उनके बारे में दिखाया, कहीं ना कहीं अगर 100 साल पहले की बात कर रहे हैं तो 5% ही लोग जो जीवित होंगे, नहीं तो मृत उन शहीद हो चुके हैं। लेकिन जब उनके परिवार वालों से आप मिलते हैं तो उनकी क्या प्रतिक्रिया होती है? क्योंकि आज 100 साल हो गए, उस समय तक कोई नहीं जान रहा, फिर एक ऐसा शख्स आता है जिसके बारे में देश दुनिया को दिखाना चाहता है, तो उन लोग की प्रतिक्रिया क्या होती है?
आपकी जानकारी के लिए आपने बोला पाँच परसेंट जीवित होंगे, नहीं, कोई भी जीवित नहीं है। और बल्कि बीच में तीन चार पांच जनरेशन निकल गई।
हम्म,
और आपको आश्चर्य होगा ये सुनकर कि जिस शहर में, गांव में वो पैदा हुए, वो भी नहीं जानते कि इस अज्ञात हीरो ने देश की स्वतंत्रता के लिए, भारत माँ की स्वतंत्रता की बेड़ियाँ काटने के लिए खुद कैसे कट गया।
हम्म, देश, हाँ,
चूँकि इतिहास में इन लोगों का कुछ स्थान नहीं दिया गया, इस कारण से लोगों को कुछ नहीं पता। तो बस इसी छटपटाहट से मैं गुजर रहा था। तो सेंट्रल यूनिवर्सिटी जम्मू में जब मैं था तो मुझे एक दिशा मिली। लोगों ने कहा कि भाई आप हमें तो सुना रहे हैं पर देश सुने, उसके लिए यूट्यूब का सहारा लीजिए आप।
सोशल मीडिया का प्रयोग कर रहे हैं जी।
हाँ, तो मैं यूट्यूब के अंदर दे चुका हूँ, दे रहा हूँ। बहुत निकट भविष्य में इसके ऊपर एक बहुत बड़ा टीवी सीरियल भी बनने जा रहा है, डॉक्यू ड्रामा भी बनने जा रहा है। एक दो महीने के अंदर मैच्योर हो जाएगा क्या बनने जा रहा है।
लाइक भारत एक खोज, ऐसा कुछ?
बिल्कुल ठीक, आप ठीक कह रहे हैं, भारतीय खोज की तरह का डॉक्यू ड्रामा और सीरियल के नाते तो वो एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है।
ओके,
अब देखते हैं कौन प्रोड्यूसर आगे आता है।
जी जी।
कुछ लोगों ने मेरे से बात की है, कुछ के साथ मैंने बात की है, पर अभी जस्ट कुछ दिनों के अंदर सब फाइनल हो जाएगा।
एक प्रयास है कि जो अज्ञात हैं हमारे देश की सेवा की, उनके बारे में दिखाएं।
98% अज्ञात।
जी जी। सर मेरा अगला सवाल ये था कि जम्मू में हम लोग लगातार चुनावी कवरेज कर रहे थे और आपके बारे में पता चला, और आप जिस तरफ काम कर रहे हैं, जो अनसंग हीरो उनके बारे में दिखाने का प्रयास कर रहे हैं, अगर किसी ऐसे अनसंग हीरो जम्मू के जो रहे हों उनके बारे में अगर चर्चा करें आप।
आपकी जानकारी के लिए, वैसे ओरिजिनली मैं भी जम्मू कश्मीर का हूँ।
जी
यहाँ जम्मू से 80 किलोमीटर सुंदरबनी का मेरा जन्म है।
जी जी।
यहीं कॉलेज से मैं निकला हूँ।
और अभी पिछले पैंतीस चालीस साल से मैं हिमाचल में हूँ। ये सारी खोज करते हुए स्वाभाविक रूप से मेरे मन में आना ही था कि जम्मू का भी पता चले कौन है।
खुद जम्मू का हूँ तो जम्मू का तो कोई होगा।
नेचुरली होता है, होता है। हिमाचल में, हिमाचल मेरी आज कर्म भूमि है, तो वहाँ से भी मैं ढूँढने निकला तो दो लोग मिले। यहाँ का भी मैं एक ही ढूंढ पाया हूँ, श्री भागराम।
अगर उनके बारे में कुछ बताना चाहें।
हाँ, भागराम का संक्षेप इतना ही कहा जा सकता है, कमाल के हीरो थे भाई, साधारण परिवार का साधारण सा नौजवान। लाहौर से यशपाल शर्मा चलते हैं, जम्मू में, वहाँ पुलिस पीछे है तो यहाँ आए हैं और वो बॉम्ब फैक्ट्री भी यहाँ लगाना चाहते हैं। भागराम जैसे नौजवान का जो उनको साथ मिलता है, सहयोग मिलता है, बॉम्ब का मसाला बनाने का काम तो यशपाल जी को पता था, लेकिन वो खोल बनाने थे और दोनों का फैसला था कि बड़ा बॉम्ब बनाएंगे और नया नए तरीके से बनाएंगे। उसके अंदर एक लंबी कहानी है, वो काफ़ी हद तक सफल भी हुए, पूर्ण रूप से सफल नहीं हुए, लेकिन जैसे ही वो आ रहे थे, इतनी देर में वो लोग जो लाहौर से बिखर गए थे साथी, तो उनमें एक भगवत चरण बोहरा का यशपाल के साथ संपर्क हो गया। तो एक नई योजना बन गई, वाइसराय लॉर्ड इरविन को बॉम्ब से उड़ाना है, वो कोल्हापुर से ट्रेन से आएगा। तो ऐसे वो तेईस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को ये कांड हुआ। उस कांड के लिए भगवती चरण बोरा ने और यशपाल ने जम्मू से भागराम को बुलाया और लाहौर से इंद्रपाल को बुलाया। वो एक लंबी घटना है। वो मोटरसाइकिल उनका चलाना, मोटरसाइकिल का रुक जाना और जैसे कैसे अर्दली बन करके ये भागराम काम कर रहा है और आर्मी की ब्रिगेडियर की यूनिफॉर्म, मेजर की यूनिफॉर्म पहन के बस बदल करके, और वो फिर कैसे होता है वो एक लंबी कहानी है।
वेशभूषा बदल के। जी जी।
लेकिन श्री भागराम का रोल जो है उस पूरे समय में छोटा सा जीवन उसको मिला और जीवन का अंत यद्यपि बहुत भयंकर बीमारी से उनका हुआ और जेल से पहले ही दिन मुक्त हुए थे, वो भी इसलिए सरकार ने उनको मुक्त किया कि ये सरकारी जेल में मरेगा तो लोग और आक्रोश में आ जाएंगे। तो लेकिन पूरा जीवन तपस्या का मस्त था, जुनून था, तपस्वी था और साधारण परिवार का साधारण नौजवान इतना बड़ा देश सेवा का काम, देश की आज़ादी का काम कर गुजरेगा, ये जब हम सुनते हैं तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं, आश्चर्य होता है।
रोंगटे खड़े हो जाए। बिल्कुल सर। सर एक सवाल, ये तो आपने भागराम जी के बारे में बता दिया जो जम्मू के थे, लेकिन अभी तक आपने लगभग 600 का 620 कहानियाँ कर चुके हैं। कोई ऐसी कहानी थी जो एकदम हृदय को निचोड़ दे और प्रभावित बहुत कर दिया हो आपको कि यार ऐसे भी चीज़ें हो सकती हैं?
ऐसे है कि एक एक क्रांतिकारी का अपना स्वतंत्र योगदान है, एक से एक बढ़ कर के है।
योगदान। जी।
मुझे नहीं लगता कि कोई एक बात, कोई ऐसा क्रांतिकारी है ही नहीं जिसका करिश्माई व्यक्तित्व ना हो और जिसने करिश्मेटिक काम ना किया हो।
और ऐसे सचमुच सबके और क्रांतिकारियों के कम ज़्यादा कंपेयर करना महापुरुषों को वैसे भी ठीक नहीं होता, उचित नहीं होता। मुझे तो एक एक ने प्रभावित किया, लेकिन मदन लाल ढींगरा का फांसी के तख्ते के सामने भारत माँ को संबोधित करते हुए जो कहा कि माँ अगली बार मैं जब जन्म लूँ तो मेरे दो हाथ में दो रिवॉल्वर हों, आंख खुले तो सामने दो अंग्रेज़ खड़े हों और पहला कोई काम हो तो मेरे ट्रैगर के ऊपर अंगूठे दब जाए। तो अगली बार जन्म लूँ तो चार अंग्रेज़ सामने खड़े हों, चार पिस्टल चार हाथ में हों, और उसके अगले जन्म में आठ, ऐसे वो धाई धाई करता जाऊं, वो मरते जाएं, मेरा भी गला घोंट देंगे। वो एक व्यंग करता था कि मुझे वो क्यों जीने देंगे। ऐसा है कि बच्चों को वैसे को फांसी नहीं लगती, पर वो एक सिंबॉलिक बात कह रहा था। तो ये कब तक चलता रहे? चार आठ सोलह बत्तीस चौंसठ एक सौ अट्ठाईस दो सौ छप्पन पाँच सौ बारह दस सौ चौबीस बीस सौ अड़तालीस इक्कीस सौ छियानवे, तब तक मैं आता रहूं और तुम्हारी एक एक बेड़ी को काटता रहूं, ये चार आठ सोलह इनको मैं ख़त्म करता रहूं, और जब तक तुम्हारी आखिरी गुलामी की बेड़ी मैं काट ना दूं तब तक मैं चैन की नींद नहीं सोऊंगा। ये शब्द सचमुच में गूंजते रहते हैं, यद्यपि सभी क्रांतिकारियों का कमाल था।
फांसी का फंदा हो सामने फिर भी आप ऐसे बोल रहे हैं तो
हाँ, फांसी का फंदा सामने, और अपनी भारत माँ की से हज़ारों मील दूर लंदन में ये फांसी की सज़ा हो रही है, क्योंकि लॉर्ड कर्जन वाली को उसी के देश में जाके उसको मार के उसकी लाश पर खड़ा होकर के रिवॉल्वर पुलिस को सौंपते हुए इसने कमाल का काम।
हौसले बुलंद और जज्बा कायम था तो कर। सर लास्ट में अगर कोई देशभक्ति गीत आप सुनाना चाहें।
एक बहुत सा मुझे लगता है कि इन सब फांसी वाले, जेल के अंदर मरने वाले, किसी भी रूप से कुर्बान होने वाले, और ज़्यादा बहुत ज़्यादा नौजवान और कुछ किशोर और बाल बालिकाएं भी थीं, इन सब के लिए अगर कॉमन गीत गाना हो तो आप सब लोगों ने सुना हुआ है। मेरे पास तो गीतों का भंडार है, मैं इस वीडियोस के अंदर सौ से ऊपर देशभक्ति के गीत दे चुका हूँ और पाँच सौ देशभक्ति के गीत भी देने जा रहा हूँ। लेकिन आप पूछ ही रहे हैं तो एक सर्वपरिचित सब लोगों ने जो सुना भी हुआ है वही मैं थोड़ा सा सुना देता हूँ। वतन की राह में वतन के नौजवान शहीद हो, वतन की राह में वतन के नौजवान शहीद हो, पुकारते हैं ये ज़मीनो आसमां शहीद हो, पुकारते हैं ये ज़मीनो आसमां शहीद हो, वतन की राह में वतन के नौजवान शहीद हो, वतन की लाज जिसको थी अजीज अपनी जान से, जान से, वतन की लाज जिसको थी अजीज अपनी जान से, वो नौजवान जा रहा है आज कितनी शान से, आज कितनी शान से। उस एक जवां की खाक पर, उस एक जवां की खाक पर हर एक जवां शहीद हो। वतन की राह में वतन के नौजवां शहीद हो। शहीद तेरी मौत ही, शहीद तेरी मौत ही तेरे वतन की जिंदगी, तेरे लहू से खिल उठेगी इस चमन की जिंदगी, इस चमन की जिंदगी। खिलेंगे फूल उस जगह, खिलेंगे फूल उस जगह कि तू जहाँ शहीद हो। वतन की राह में वतन के नौजवां शहीद हो। वो कौन खुश नसीब माँ, वो कौन खुश नसीब माँ जिसका तू चिराग है। वो खुश नसीब है कहाँ जिसके सर का ताज है, जिसके सर का ताज है। अमर वो देश क्यों न हो, अमर वो देश क्यों न हो कि तू जहाँ शहीद हो। वतन की राह में वतन के नौजवां शहीद हो।
वतन की राह में वतन के नौजवान शहीद हों। तो हमारे साथ रवि सर थे। आप राजनीतिक वीडियो हमारी तमाम देखते हो, जम्मू कश्मीर में लगातार चुनावी कवरेज भी कर रहे थे, लेकिन हमें लगा कि ऐसे एक शख्स हैं जो ऐसे लोगों पे काम कर रहे हैं जो देश के लिए बलिदान तो हो गए, लेकिन उन्हें उनके गांव वाले ही नहीं जानते, उनके लोग ही नहीं जानते। तो ऐसी कहानियों के बारे में देश दुनिया को बताते हैं। और तमाम वीडियो के लिए देखते रहिए Bharat Ek Nayi Soch और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you. Thank you sir.
Thank you, धन्यवाद।